दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। तो गाइस यार, UP Scholarship के फील्ड में आज मैं आपको बता दूं कि तीन स्टेटस ऐसे रहने वाले हैं। लेटेस्ट अपडेट है ये फरवरी के लास्ट वीक का, जिसमें ये मालूम चला है कि इन तीन स्टेटस वालों का स्टेटस तीसरी बार अपडेट हुआ है, फिर भी छात्रवृत्ति इनको नहीं मिलेगा। तो कौन से वो छात्र रहने वाले हैं, कौन से स्टेटस, क्या क्राइटेरिया है, इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं। और एक बड़ा झटका है उन छात्रों के लिए जिनका स्टेटस इससे मैच करेगा, जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, दिखाऊंगा। इसके अलावा छात्रवृत्ति आने और दूसरी किस्त को लेकर आज की क्या बड़ी अपडेट है, छात्रवृत्ति कब आएगी, दूसरी किस्त कब भेजी जाएगी, इन्हीं सारी चीज़ों को बताने वाला हूं। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो बच्चों, अगर आपको भी पढ़ाई में Doubts आते हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसका कंप्लीट सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। जी हाँ, कोई भी क्वेश्चन है उसका फोटो खींचो, उसके और उसको क्रॉप करो, क्रॉप करके सर्च करो, 5 सेकंड में कंप्लीट Video solution आप पा जाओगे। फ्री में आप सारे अनलिमिटेड सवाल जो है वो पूछ सकते हो। जी हाँ, आपको कुछ भी नहीं करना है, सारे जो भी Doubts हैं वो पूछ सकते हैं। अदर क्लास सिक्स या फिर ट्वेल्थ क्लास का हो, IIT-JEE, NEET, CBSE Board, UP, Bihar, Rajasthan, other कोई सी भी State Board का हो, it doesn't matter. Physics, chemistry, math, biology, science, सारे सवालों के जवाब आपको डाउटनट पे मिल जाएंगे। और इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको बता दूं, ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, नाइन टू ट्वेल्थ क्लास की IIT-JEE, NEET का भी ऑनलाइन क्लास मिल जाएगा। इसके अलावा आपको डाउटनट से पढ़ के आप रैंक 1 स्कोर कर सकते हैं, 100% रिजल्ट जो है वो दे सकते हैं। तो जाओ डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो और आप भी एग्जाम में।
तो गाइज यार यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपका भी स्टेटस ब्लैंक है कुछ इस प्रकार से, या फिर application form verified by institution but not forwarded, या फिर आपका ऐसा लिखा आ रहा है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो कॉलेज को ही नहीं मिला, यानी कि रिसीव ही नहीं हुआ, या फिर आपने फॉरवर्ड नहीं किया कॉलेज वालों ने, इन तमाम छात्रों को छात्रवृत्ति का लाभ इस बार नहीं मिलने वाला है। इसके अलावा गाइज मैं आपको बता दूं, जिन भी छात्रों का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, इन छात्रों को भी छात्रवृत्ति का लाभ इस बार नहीं मिलेगा। ये बड़ी अपडेट है इस वक्त की। और रिजेक्ट मतलब किस कारण से, रीजन भी लिखा आ रहा है बाकायदा कि, आ, 60% से बिलो है तो रिजेक्ट कर दिया गया, या फिर ऑब्टेन परसेंटेज जो है वो 33% के बिलो अगर फिलअप किया गया तो रिजेक्ट कर दिया गया। कई सारे छात्रों का ज़ीरो रिजल्ट उन्होंने अपने, मतलब फॉर्म भरते वक्त कर दिया और बाद में करेक्शन नहीं किया, सुधार नहीं किया, तो ऐसे छात्रों का भी रिजेक्ट कर दिया जा रहा है। बाद में अगर आप लोग पुनः डाटा, और गाइज बता दूं कि जो नॉन काउंसलिंग से इस बार एडमिशन लिए, स्टार्टिंग से ही मैं आपसे कह रहा था और हुआ इस बार भी वैसा ही, जो नॉन काउंसलिंग के छात्र थे उन सभी छात्रों का जो फॉर्म है उसको भी रिजेक्ट किया जा रहा है धीरे धीरे। और अगर आपका फॉर्म वेरीफाई हो गया है तो अच्छी बात है, बाकी का जिन छात्रों का रिजेक्ट हो चुका है मान के चलो कि इन छात्रों के न के बराबर चांसेस हैं, उम्मीद है कि छात्रवृत्ति अब दोबारा मिलेगी। तो ऐसे में इन सभी छात्रों को थोड़ा सा मतलब भाई निराश तो होंगे ही, बेशक सी बात है, मगर अगली बार फॉर्म जो है उसको आप सही भरिएगा और जिससे क्या हो कि आप लोगों का जो Scholarship है वो बिल्कुल सही तरीके से आपको मिल सके। बाकी का जिन भी छात्रों का फॉर्म वेरीफाई हुआ है उसमें करीब ऐसा डाटा मालूम चल रहा है पैंसठ से सत्तर परसेंट लोगों की ही छात्रवृत्ति जो है वो उनके बैंक बैलेंस में भेजी जाएगी। बाकी के जो तीस परसेंट छात्र हैं उनकी इसलिए नहीं भेजी जाएगी क्योंकि बजट की कमी हो सकती है और उसमें से थोड़ा बहुत आपका लक फैक्टर काम करेगा, आपके कॉलेज के कर्मचारी काम करेंगे और आपका फॉर्म कब भरा है, कब करेक्शन किया है, कब वेरीफाई हुआ है, ये तमाम सारी चीज़ें यहाँ पे कार्य करने वाली हैं। तो ये कई सारे फैक्टर्स जो हैं वो होंगे इस बार छात्रवृत्ति भेजे जाने को लेकर। बड़ी अपडेट थी, सोचा कि वीडियो के माध्यम से आपको बताऊं। चलिए अब आपके बाद अब थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूं। गाइस देखिए, अभी जो है Scholarship नहीं भेजी जा रही फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जिन छात्रों का नहीं है उनका मार्च में आएगा। क्लियर है? आप लोग लगातार मैसेज कर रहे हैं सर हमारा स्टेटस ऐसा है। भाई किसी भी प्रकार का स्टेटस हो, अगर फॉर्म वेरीफाइड है तो Scholarship मार्च में आएगी। सेकंड इंस्टॉलमेंट भेजी जा रही है कुछ छात्रों की, उम्मीद है कि जनरल कैटेगरी के छात्रों को भी जल्द ही सेकंड इंस्टॉलमेंट देखने को मिल सकता है। चलिए कुछ आप लोगों के सवाल हैं उस पर बात। तो गाइस सर आपको अपना स्टेटस चेक करने के लिए करेक्शन है या फिर Scholarship का पैसा आया फिर नहीं, सिंपली क्रोम पे बेस्ट रोजगार जो है वो सर्च कर देना है। गाइस जैसे आप यहाँ पे सर्च करोगे आपको सिंपली होम पेज पे चले आना है। गाइस यहाँ पे जैसे आप पहला वाला इंटरफेस क्लिक करोगे आपको UP Scholarship पेमेंट स्टेटस पे क्लिक कर देना है। और गाइस जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा, जहाँ से आप अपना Scholarship का स्टेटस, करेक्शन, इवन आप अपना Scholarship का अमाउंट उमंग ऐप के थ्रू, पीएफएमएस के थ्रू, आधार लिंक है नहीं लिंक है, कई सारे अपडेट्स आपको देखने को मिल जाएंगी। तो आप लोग विजिट करो, यहाँ पे देखो, चेकआउट करो, समझ गए गाइस। बाकी का आपको बता दूं कि लगातार UP Scholarship के फील्ड में ये वेबसाइट जो बिना बग के काम कर रही है, तो आप आओ यहाँ से अपना Scholarship का स्टेटस ज़रूर से चेक करो, क्योंकि छात्रों का स्टेटस जो है वो अपडेट। तो देखिए गाइस, अगर वीडियो में आपका कमेंट नहीं पिक होता तो ऐसे में आपको परेशान या फिर निराश होने की बात नहीं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कई सारे कमेंट्स होते हैं तो भाई सबका रिप्लाई दे पाना पॉसिबल नहीं होता, ना ही सारे कमेंट्स को पिक करके वीडियो बना पाना पॉसिबल होता है। हाँ, मैं आप लोगों के सारे कमेंट्स को देखता हूँ, पढ़ता हूँ, बाकी का उसमें मुझे जो लगता है मैक्सिमम डाउट है उसको मैं वीडियो में ओरली कवर कर देता हूँ। कुछ कमेंट्स को मैं पिक कर लेता हूँ एक आध दो, जिससे आप लोगों को मैं थोड़ा सा मतलब उत्साह बना रहे, जिस प्रकार से आप लोगों का डाउट जो है वो कमेंट माध्यम से दूर हो जाए, समझ गए। तो लगातार आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी का आप लोगों के सारे कमेंट्स को मैं देखता हूँ, एनालाइज करता हूँ। मनोज का कहना है कि सर मेरी बेटी का फॉर्म जो है वो UP ICSE roll number result does not match ऐसा करके आ रहा है। करेक्शन में दिसंबर में करेक्शन करके जो भी कॉलेज में प्रिंट आउट था वो जमा कर दिया था। अब दोबारा करेक्शन पोर्टल ओपन नहीं हो रहा है। मैंने क्लर्क को दिखाया तो उन्होंने बताया कि जल्दी ही हो जाएगा, दोबारा करेक्शन करना, दोबारा करेक्शन नहीं करना है, तो Scholarship आ जाएगी कि नहीं सर? बिल्कुल आएगी भाई। मनोज यहाँ पे देखिए इनका कहना है कि हमने अपने बेटी का करेक्शन करा के जो फॉर्म था वो क्लास टेंथ का मतलब जमा कर दिया था रिजल्ट। तो अगर आपने, मैं फिर कह रहा हूँ कि अगर आपका सस्पेक्ट में किसी भी छात्र का नाम था और वो दिसंबर या फिर जनवरी में सस्पेक्ट में नाम होने के बाद उस चीज़ का समाधान करके अपने कॉलेज में अगर डॉक्यूमेंट सबमिट किया था तो उन छात्रों का भी फॉर्म एक हफ्ते के अंदर वेरीफाई हो जाएगा और इन तमाम छात्रों को छात्रवृत्ति का लाभ ज़रूर से मिलेगा। तो कुछ इस प्रकार के अलग-अलग जो डाउट हैं वो लगातार छात्रों के जहन में हैं। आप लोग को क्या लगता है किस टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहिए, आप लोगों के मतलब ज़्यादा ऑडियंस कवर किया जा सके, कमेंट करके अपनी राय बेहिचक दे सकते हैं, आप लोग आज़ाद हैं। Thanks for watching. Video अच्छी लगी हो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना और चैनल को तो सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। जय हिंद, वंदे।